नमस्कार दोस्तों मैं हूँ ब्रेजेस और आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो है एनिमिशन और फिक्स को लेकर जिसके उपर हजारों सवाल होते हैं स्टूडेंस के मन में कि आखिर कौन सा बेस्ट है किसमें करियर सबसे बढ़िया है और किसमें सेलरी जादा मिलती है या फिर इससे बहुत सारे सवाल हैं जो स्टूडेंस के मन में होते हैं तो चलिए आज मैं आपको क्लियर कर देता हूं यह पूरी जो आपके दिमाग में जो कंफ्यूजन है वो पूरी कंफ्यूजन आज में क्लियर कर देता तो प्लीज कर लिजे और विडियो को लाइप भी कर लिजेगा तो चलिए सुरू कर दें आज करे विडियो दोस्तों सबसे पहले समझ लिजे कि एनिमेशन और वी एफेक्स यह चीज क्या है तो फ्रेंस एनिमेशन जो है एनिमेशन में हम किसी भी कैरेक्टर का 3D रुपां तो लाइफ और वाइप यह चीजे अंदर जो बाग आपने देखा था उसका जो एनिमेशन है उस वो हो गया उसको 3D में बनाकर इसको एनिमेट किया था अगर मैं आपको बात करूं नावनिया की जो आप लोगों सभी ने देखा होगा तो नावनिया में जो सेर था उससे 3D में बनाकर उसे animate किया गया था जिससे वो सेर फिल्म के अंदर बोल रहा था अब यह हो गया animation का part कि animation में अगर आप animation के और बात करें तो चितरे सारे cartoons आप देखते हो जो भी cartoons जो भी animated series देखते हैं लाइक छोटा भीम, डॉरेमोंज तो ये सारे जो कार्टून्स हैं ये सारे के सारे एनिमेटेड होते हैं और इसे आप आसानी से देख सकते हो तो इसमें चाहे कुत्ता हो या बिल्ली हो या कोई जानवर हो सब ही बात कर सकते हैं तो ये पॉस्लिबल होता है एनिमेशन के ज़ सारे एफेक्स देखते हैं लाइक ब्लास्ट होना किसी चीज का कहीं आग का आग लगना या फिर आप देखते हो कि कोई बिल्डिंग तूटके गिर रहा है सबोज आप अगर मान लो अगर आप फास्ट और फ्यूरियस की बात करते हो उसमें आपने देखा होगा कि बिल्ड एफेक्स किया गया था जिसकी वज़े से आप उस सीन को आसाणी से परदे ने ःख सकते हो जो सीन अक्च्ट में हमारे लाइफ में यानि की हमारे रियल वर्ल में एक चीस भी नहीं करता उसे हम आसानी से बना सकते हैं तो यह है विजुवल एफेक्स अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि विजुवल एफेक्स और एनिमेशन की इसमें करियर कैसा है तो दोस्तों एनिमेशन और विफेक्स अगर दोनों की बात करें तो विएक्स में करियर थोड़ा जाधा है ठो इसमें जो चॉप्स के जहाता है तो उसकी वजह से आप विजुवल एफेक्स में बिजा सकते हूं ऑकर अप को आईपको दोनों क हैटेग्री सिप्ल्प में जाना चाहते हैं तो आपको वहाँ में आपको सबसे इंपॉर्टन जो software है वो है माया जिसके जिससे सीखने के बाद आप आसानी से animation की दुनिया में अपना कदम रख सकते हैं इसमें आपको कुछ job categories होते हैं जिससे modeling, texturing, lighting, rigging, animation तो यह सारे categories होते हैं जिसके अंदर आप अपना job start कर सकते हैं, अपना career start कर सकते हैं वहीं अगर मैं VFX की बात करो तो VFX में तक्रीबन 20-22 softwares होते हैं जिससे आप सीख सकते हो और इसमें आपको उसी तरीके से जो job होंगे उसके भी offers आपको हैंगे जैसे आपको roto artist, packing artist के हिसाब साब काम कर सकते हो, match move artist, clean up artist, paint artist, ठीक है और उसके बाद आप FX artist तो यह बहुत सारी चीज़े होती हैं जिसमें आप आसानी से काम कर सकते हो, अपना career start कर सकते हैं लेकिन मैं आपको एक बात और बताना चाहूंगा कि VFX और animation यह दोनों अलग नहीं होता है आपको अगर यह दोनों एक दूसरे से connected होते हैं जैसे आपको भी VFX की फिल्म देख लो उसमें भी animation का होना बहुत जलूरी होता है बहुत जगा होता है अगर मैं आपको एक movie का example देना चाहूंगा एक fan के scene में fan जो movie आपने देखा था उसके scene में सारुखान जो building से नीचे गिरता है वहां पर सारुखान का जो आधा से नीचे का portion होता है यानि कि इस से नीचे का portion होते है पैर वाले portion वह 3D में बनाए गयते और उसका animated version वहां पर डाला गया था जो आपको देखके पता भी नहीं चलेगा तो ये दोनों चीज एक दूसरे के साथ काम करते हैं और एक साथ ही काम करते हैं तो अगर आप animation अब मैं आपको बता दूँगी animation और VFX में आपको जाना कैसे है दोस्तों अगर suppose आपको मान लो कि आपको sketchings आपको paintings आपको drawings आपकी बहुत अच्छी है और आपको इन चीज़ करते हैं उसे अच्छे से सीखनी है सीखने कडाई में अगर वो ज्यादा practice करता है तो किसी भी field में बहुत अच्छा करियर बना सकता है हमारे बहुत सारे स्टूडेंस हैं अभी successfully industry में as a lighting artist as a modeling artist as a look development artist as a texturing artist as a roto artist वो लोग आसानी से काम कर रहे हैं और काफी साल से काम कर रहे हैं यह जो दोनों ही options है animation और VFX को बहुत ही बेमिशाल options है आप दोनों में से किसी भी career को choose कर सकते हैं मगर अगर suppose मालो आपके interest पे भी depending करता है कि आपको किसमें ज्यादा interest है अगर आपको VFX part में interest है तो definitely you can join VFX job के जो opportunities हैं दोनों में ही बहतरीन हैं और बहुत सारे हैं unlimited हैं आए दिन इसमें requirement आती रहती हैं बस आपको चरणत है अच्छे से सीखने की और इसे practice करने की उसके बाद आप आसानी से अपने इस field में अपना career start कर सकते हैं तो उमीद है दोस्तों कि आपको animation और VFX के बारे मे चीजे समझ में आई होंगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजे और मिलते हैं आपसे निक्ष्ट वीडियो में एक नए topic के साथ और बहुत interesting topic के साथ तब तक के लिए इजाज़त दीजिए हमें बाबाई take care and most important keep learning